इसले वीडियो में हमने चेप्टर 3 के इंट्रोड़क्शन के बारे में बात करी थी तोड़ी आइम गूंट डिसकर सक्साइज 3.1 ओके चलिए स्टार्ट करते हैं इसका फर्स्ट क्विशन है अपने पास में फर्स्ट क्या है अपने को ग्राफिकल मेथोड से इसका सॉलेशन को फाइंड करना यह तो यहां पर आप देखे कितने स्ट्रेंट्स हैं 10 तैन स्ट्रेंट्स टैन स्ट्रेंट्स ओफ ए ख्लास 10 तुक पार्ट इन मैथेमेटिक यूज इस दे नमर अव गल्स is four more than the number of boys find the number of boys and girls who took part in the quiz ठीक है अपने को number of boys and number of girls की बताने हैं कि इसमें कितने होंगे ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले तो इसमें equation बनानी है मैं equation ही से बनाता हूं देखिये पहले equation के बनेगी 10 students of class X 10th took part in mathematics if number of girl is four more than number of boys to many palace make a be a the case for solution में ही बता रहा हूं solution यहां पर देखिये number of girls let number of girls is X and number of boys number of boys are y okay ठीक है तो यहां पर आपन ने इसको X और Y मान लिए है ठीक है अब क्या बोड़ा है कि number of girls is four more than number of boys number of girls is four more than number of boys तो जितने number of boys है उससे चार्ज जाता है तो जो यह X है तो देखिये according to question इसका मतलब क्या है according to question number of girls is four more than number of boys तो जो number of girls कितनी X is equal to यह boys से चार्ज ज्यादा boys है कितने y तो y plus 4 देखिए यह एपनी first equation बन गई है यहां पर first equation अपनी बन गई है second equation देखिए अब total students है जितने वहाँ पर 10 students है तो यानि कि X और Y इन दोनों का सम किसके बराबर होना चाहिए 10 के बराबर होना चाहिए तो इसको मैं पहले equation one को थोड़ रड़ा से simplify कर लेता हूं और फिर equation second लिखता हूं देखिए इसका मतलब मैं इसको क्या बोल हो जगता हूं इसका मतलब यह होगी मेरे पास में एक्स माइनस वाई इस इक्वल टू फॉर ठीक है यह equation वान जाए दूसरी यह equation क्या हो जाएगी x plus y यह दोनों किसके बराबर होंगे 10 क्यों एक्स तो number of girls है and y क्या है number of boys है दोनों का सम तो total 10 ही होगा तो यह second equation होगी x plus y is equal to 10 यह अपने होगी equation number second अब इन दोनों equation से अपने को graph बनाना है यह दोनों lines बनानी है और जहां पर यह lines intersect करेंगी वह अपना क्या हो जाएगा solution हो जाएगा यह मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है समझाया है तो चलिए अब इनको graph पर upload करते हैं तो यह मैं दोनों equation यहां से वहां रखता हूं एक second ठीक है तो इनको मैं यहां से copy करता हूं और यहां पर इनको paste कर लेता हूं ताकि मेरे को easy रहे तो यहां से अब मैं पहले इनकी table बना लेता हूं तो यह देखिए तो equation first की from equation first ठीक है from equation first तो उससे मैं टेबल बना रहा हूं यहां पर ठीक है तो x की value यहां पूपरता जाओं अब देखिए यहां से x इसको मैं क्या लेख सकता हूं इस equal equation को अगर मैं y को इधर लेकर आ गया तो यह बहुत जाएगा नहीं y को नहीं x को x को अगर मैं इधर लेकर आ जाओंगा और y को इधर ले आओंगा तो यह equation मेरे पास बनेगी y is equal to x minus 4 यह equation बन गई ठीक है अब मैं क्या यहां पर x की value रखता जाओंगा जैसे मैंने पहले x की value रख दी 0 तो x की value 0 के लिए यहां पर अगर मैं 0 रखूंगा तो यह मेरे पास y की value कितनी आ जाएगी minus 4 ऐसे x की value अगर मैं रखूं कितनी 4 रख दूँ एक्स की value 4 रखूंगा तो यहां पर 4 रख दीजिए यहां पर x की जाए तो 4 minus 4 कितना हो जाएगा 0 तो यह दूसरा आपने पास में इसी तरह से अगर आप 5 रख दोगे तो आपके पास में यहां पर y की value कितनी आ गई 1 आ गई और भी बहुत से point वाप plot कर सकते हो लेकिन मैंने 3 point plot कर लिये अब इसके बादे अगले देखते हैं अपन इस वाले equation से equation 1 आगी अब from equation 2 equation 2 से अगर देखते हैं तो वही देखो equation 2 से अगर मैं देखूं तो यहां से equation 2 को मैं क्या लिख सकता हूं देखे हैं वाई is equal to 10 minus x लिख सकता हूं ना equation 2 को अगर एक्स को इदर पहुंचा दिया है तो यह इस लिखता हूं यहां पर मैंने वही एक्स लिखा ठीक है और फिर मैं यहां पर क्या लग दूँगा y is equal to 10 minus x अब देखो यहां पर मैं x की value रखूंगा और मेरे पास आते जाएंगे x की value पहले मैं रखी 0 यहां पर 0 रख दो 10 minus 0 कितना हो गया 10 ठीक है फिर यहां पर मैं value रख देता हूं 10 x की तो 10 minus 10 कितना हो गया 0 ठीक है इसी तरह से आप जो भी value रखते जाओगे जैसे आपने value रख दी 1 तो 1 रखोगे तो y की value कितनी आगी 9 आगे जितने भी मर्जी आप point आइसमें find out कर सकते हूं चलिए अब मैं इसको upload करता हूं इस table की help से देखिए पहले इस वारी table 1 को आपने देख लेते हैं इससे अपने पास कौन से लाइन आगी तो एक्स ब्रावर क्या है 0 एक्स ब्रावर जीरो कहा है यह रहा देखिए यह क्यों से हो गई अपने पास में x-axis होगी और यह अपने पास में कौन से होगी y-axis होगी ठीक है तो अब इसको देखते हैं तो x ब्रावर 0 पर y ब्रावर कितना है माइनस फॉर एक्स ब्रावर जिरो इस पे पूरे पे एक्स ब्रावर जिरो है एक्स ब्रावर जिरो और वाई ब्रावर कितना है माइनस फॉर तो यह पहला पॉंट अपना पास यह आ गया दूसरा एक्स ब्रावर फॉर पे वाई ब्रावर कितना है जिरो तो X ब्राबर 4 ये रहा, Y ब्राबर 0 ये रहा, तो दूसा पॉंट अपना होगे ये, तिसा पॉंट है X ब्राबर 5, Y ब्राबर 1, X ब्राबर 5, Y ब्राबर 1, तो ये अपना पास पॉंट आ जाएगा, कुछ ये, ठीक है, तो इस तरह से ये पॉंट आते जाएंगे, उसी परका मैं इसको लोक कर देता हों ता कि okay है अब समझेव इस बात को X बराबर six रहा तो Y बराबर अपने पास आ गया है टू ठीक है तो यह अब अपने बास में आ गया अब आप इस लाइन को अगर मैं रोग करता हूं तो अपने पास में क्या आएगा देखना अपने पास में ये वाली लाइन आगी एक मिन्ट इसको तो दोड़ा समय को दोबारा बनाना पड़ेगा थोड़ी सही नहीं बनी है अब ठीक है तो यह तो आगी अपनी एक्वेशन वन से जो लाइन रो यह वो आगी अब अपन चलते हैं टेबल ओके टेबल नमर टू से आपने देखते हैं अपने पास में कैस लाइन आते हैं तो यहां पर एक्स ब्राबर क्या है एक्स ब्राबर क्या है यहां पर जिरो एक्स ब्राबर जिरो पर वाई ब्राबर कितना है टेन है एक्स ब्राबर जिरो यह रहा वाई ब्राबर टेन यह र बावर नाइन तो यह अपना पास में पॉंट आ गए कुछ यह इस तरह से यह वाले पॉंट अपने पास में आते जाएंगे यहां पर ठीक है तो मैं इसको ड्रो कर देता हूँ कि एक सेकेंड तो यह अपने पास में लाएना गई है दूसरी तो यह कहां पर इंट्रेसेक्ट कर रहे है देखे तो यह अब यह इंट्रेसेक्ट कर रहे है यहां पर ठीक है, एक सेकंड, थर्ड वा कन्फूजन ना हो, कलर चेंज कर लेता हूँ, यह इंटरसेक्ट कर रहे हैं अपने, यहाँ पर, तो यह वाला जो पॉइंट है, वो क्या है, देखिए, यह वाला पॉइंट है अपने पास में, 7, यह वाला पॉइंट कुन सा हो गया, 3, 7, 3, तो यही अपना क्या हो जाएगा, solution, तो यहाँ पर अपना, x का value कितना आ गया, 7, x का value अपने पास आ गया, 7, और y का जो value है, वो कितना आ गया, 3, तो x अपने क्या माने थे, ठीक है, x अपने क्या माना था, वहाँ पी देखिए, x अपने था, number of girls थी, number of girls थो अपने पास में कितनी आ गयी, 7, अबन यह क्या आपने पास में नंवर औफ नंबर ओफ गल्स में ठीक है और यह वाई अपना आक्या अगय यह यह आपने पास क्या वेन नंवर ऊफ इंद तो उम्मीद करता हूं चुर्इंड्स आपको यह समझ में आ गया होगा इसी तरह से अपन आगे के क्युश्ण दो वी second question भी यह है यह वाला मैं आपको खुझ से घर के लिए homework के रूप में दे रहा हूँ आप इसके practice किजिए अगर नहीं होता है तो मेरे को comment box में बताईए मैं इसको दुबारा आपको बता दूगा किसी और वीडियो में ठीक है चलिए अब आपन second question पर चलते हैं देखे students मेरा ज सब्सक्राइब करा दों तो उससे आपको benefit नहीं होगा ठीक है कराने को मैं सारे सोल करा सकता हूं ठीक है चलिए अब आपन second पर बढ़ते हैं question number second क्या गर रहा है on comparing the ratio find out whether the lines representing following pair of linear equation intersect at point are parallel or coincident अपने को बताना है कि यह इंटरसेट कर रही है या parallel है या coincident कर रही है तो यह execution है देखिए यहां पर first question आप देखिए तो इसमें आपने को पहले यह ratio find out करने है तो चलिए इसको start करते हैं ratio देखो first question में solution इसका solution यहीं पर मैं बता रहा हूं solution तो इसमें जो first question है first question में ratio find out देखिए a1 upon a2 a1 क्या है यहां पर 5 देखिए यह a1 है a2 क्या है 7 तो a1 upon a2 यह नहीं 5 upon 7 दोसरा आपन देखते है है b1 upon b2 तो b1 क्या है minus 4 minus 4 और b2 क्या है 6 ठीक है और इसी तरह से अपन देख रहे हैं तो यहां पर देखिए a1 upon a2 is not equal to is not equal to b1 upon b2 यह equal नहीं हो रहा है यहां पर रही a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 इसका मतलब क्या हुआ कि इसके unique solution होगे देखिए पिछले वीडियो मेंने बात करी थी आपको मैं एक और फिर से बता देना चाहता हूं पिछले वीडियो मेंने बात करी थी तो उसमें मैंने यह बताता है कि if if a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 then there will be unique solution unique unique solution यह मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है तो यहां पर यह दोनों equal नहीं हो रहे तो इसका मतलब यह unique solution होगा और यह line है क्या करेंगी intersect करेंगी इंटर सेक्ट करेंगी ठीक है तो यहां पर जो line है pair of equation है वो क्या करेंगी intersect करेंगी तो इसका answer हो जाएगा intersect ठीक है intersect at a point intersect at a point ठीक है अब देखिए इसी तरह से आपन अब अगले question क्यों बढ़ते हैं अगला question क्या कर रहा है यह है तो इसमें अपन वो ही second का solution मैं आपको बता रहा हूं यहां पर तो देखिए एवन क्या है यहां यहां पर nine एटू क्या है 18 तो nine upon 18 दूसरा क्या बीवन अपन बीटू क्या है three upon six यह देखते हैं यह साथ हो या यह वन अपन एटू यह क्या हो गया बीवन अपन बीटू थोड़ा समें पर इसको अब च्रूंग से लिख देता हूं ताकि आपको समझ मैं देखिए यहां पर क्यूशन नमर सेकेंड में आप देखेंगे क्यूशन नमर सेकेंड में आप देखेंगे एवन अपन एटू अपने पास मैं क्या आया nine upon 12 nine upon 18 इसको अगर मैं सिंप्लिफाइए करूंगा तो यह आगया one upon two कितना आगया one upon two इसी तरह से अगर मैं बीवन अपन बीटू की बात करूं तो यह अपने पास मैं आगा three upon six three upon six which is equal to one by two और ऐसे अगर मैं देखा हूं c1 upon c2 तो वो क्या रहा है 12 upon 24 again it is one by two ओके तो आपन देख रहे हैं कि a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 is equal to one by two तो इसका मतलब क्या हो गया चब तीनों ही equal आ गये तो इसका मतलब हो गया कि यह coincident कर गई है कोइंट क्या कर गई है coincident कर मतलब क्या हो गया एक line दूसरे line के ओपर है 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 ना एक लाइन दूसरे लाइन के ऊपर है इसका मतलब यह हो गया दोनों लाइने इक दूसरे पर कोइंसाइड कर गई इसका मतलब यह दोनों के दूसरे ऊपर है और इसमें मैंने आपको पिछले वीडियो बताया था इस केस में जो solution होते हैं infinitely इसको होते हैं है इन्षण यह हैं इसके यह इपना हो गया है कि अपने पास में एवण अपने टू क्या है A1 upon A2 6 upon 2 इसको थोड़ा सा अगर simplify करता हूँ तो ये मेरे पास आएगा 3 upon 1 ठीक है इसी तरह से अगर मैं B1 upon B2 की बात करता हूँ तो ये मेरे पास में है minus 3 upon minus 1 तो ये again ये भी क्या आगया अपने पास में ये minus से minus cancel out हो गया ये again 3 upon 1 आगया इसी तरह से अगर मैं बात करूँ C1 upon C2 की तो वो मेरे पास में है 10 upon 9 तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि क्या देख रहे हैं आप A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 देखे ये दोनों equal है ये दोनों ratio क्या आ रहे हैं आपने पास में equal हा रहे हैं but it is not equal to C1 upon C2 C1 upon C2 के equal नहीं है C1 upon C2 10 upon 9 है तो इस condition में मैंने आपको क्या बताया था इस condition में मैंने आपको बताया था कि दोनों लाइन्स जो होंगी वो कैसी होंगी parallel होंगी parallel दोनों लाइन कैसी होंगी parallel होंगी तो दोनों लाइन कैसी होगी parallel होगी और इसके जब दोनों लाइन परलाल होती है तो उसमें गजिस्मेंट नो सॉल्यूशन होता है यह भी मैंने मैं आपको बताया था दोनों लाइन होते तो नो सोलीशन ओके तो यहां पर देखिए अब मैं तेनों को आप अब नोट कर लिया हो गई इस तरह से अपने को रेश्यों देखने हैं और रेश्यों एक्वल है की नहीं है यह तीनों केस्स देखने हैं अगर है तो फिर अपन उनको इस तरह से बता सकते हैं इसके बाद आप क्या होंगे यह इंट्रसेट करेगा पहला पहला अपने बाज में यहां पर क्या करेगा इंट्रसेट करेगा यह इंट्रसेट करेगा सेट दूसरे में दूसरे में क्या होगा कॉंसिडेंट होगा इसमें कॉंसिडेंट होगा और तीसरे में अपने पास में क्या होगा पैरलल होगा ठीक है तो ये अपने होगे क्यूशन नम्मर टू ठीक है अब मैं इसको थोड़ा रब कर देता हूं ज्यादा ही ये फैल गया है तो देखिए हुँआ है तो अब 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 चलते हैं क्यूशन नम्मर थर्ड की दरफ ठीक है है ओके तो क्योशन नम्मर थढ़ मंगार रहा है कि on comparing ratio find out whether the following pair of linear equation are consistent or inconsistent अपने को consistent है या inconsistent है वो बताना है और ये कैसे बता पाएंगे consistent कुन सा होता है देखे इसको मैं आप होता देता हूं कंसिस्टेंट कंसिस एक सेकेंट ठीक है देखें कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट कौन सा होता है जो जिसका सोडिशन होगा सोडिशन ठीक है और इंकंसिस्टेंट inconsistent कौन सा होगा जिसका no solution होगा no solution ठीक है अब आप देख लिजी तो यहां पर अब मैं इसको स्टार्ट करता हूं तो इन दोनों ही इन दोनों ही इक्वेशन में अपन वहीं रिशोफ आउट करेंगे पहले तो दिधिशिया इसमें Six आप आपको पहला आप आप वन यह तो च kamu मैं हा राइसमें तो क्या है थू एड़ु क्या है ड्य थी अपन Тु ठिक है फिर भी वन अपन वी स्ट हूं какое है टू अपॉन माइनस थ्री ठीक है और सीवन अपॉन सीटू अपने पास में कहे हैं फाइफ अपॉन सेवन तो देखें यहां पर मैं अगर बात करूं तो तो यहां पर देखें इन तिनों से अगर मैं देख रहा हूं तो से प्रोम उनटीब थ्री तो आपने देखते हैं एवन अपउन एट ईद्टू के है उन इसका मतलब a1 upon a2 b1 upon b2 के एकवल नहीं है तो जब इकवल नहीं होता है तो क्या होता है युनीक सोलीशन होता है तो अपन क्या लिग देंगे पेर ओफ लीनियर इक्वेशन इक्वेशन आर कंसिस्टेंट ठीक है तो यह क्या हो जाएगा कंसिस्टेंट हो जाएगा ठीक है इसी तरह से अपन आगे दूसा ग्वेशन भी देखते हैं कि मैं आपको इसको एक अलग से बताता हूं ताकि आपको समझ में आए कि आपको इसको आपके नोटबुक में कैसे करना है ठीक है यहां पर थोड़ा मैं समझाने बारा हूं रंग से देखिए यह देखिए मैं नया पेज ओपन कर लेता हूं इसमें इसको भी चलिए यहां यहां मैं आपको इसको बता देता हूं आ ऑगे हैं कै तो यहां पर देखेंस नर्मर्ट क्या है टो एक्स-3य इस एकोल 3y is equal to 8 पहला तो इपना यह हो गया दूसरा क्या है दूसरा है 4x minus 6y is equal to 9 4x minus 6y 4x minus 6y is equal to 9 ठीक है तो यह अपने पास में हो गया तो यहाँ पर देखिए इसका solution मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो solution क्या हो जागा इसका तो सबसे पहले अपन रेशो देखेंगे तो here a1 upon a2 is equal to 2 by 4 on simplifying it will be 1 by 2 यह 1 by 2 हो गया ठीक है और इसी तरह से अगर अपन देखें b1 upon b2 is equal to minus 3 upon minus 6 which is again 1 by 2 और इसी तरह से अगर अपन बात करें c1 upon c2 की c1 upon c2 is equal to 8 by 9 तो यहां से अपन देख रहे हैं from 1, 2 and 3 तो from 1, 2 and 3 a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 तो देखें a1 upon a2 तो बराबर आ रहा है तो जब यह कंडिशन होती है तो इस कंडिशन में क्या होता है जो लाइन्स होती है वो क्या होती है लाइन्स विल बी पैरलेल एंड देर विल बी नो सोलूशन ठीक है धाम वो कि लाएन्स लोड़ करें दो रहे लाइन्स होती है वहें वो लाइन्स व्येता क्याराबर एंड ट्वी होती है lines parallel है तो this implies there will be no solution there will be no solution line parallel हो दिये तो no solution होता है और no solution है therefore therefore linear pair of equation has inconsistent solution अपने को यही पूछा देखिए इसमें पूछे क्या है अपने को यह पूछे है pair of linear equation are consistent और inconsistent तो अपना answer क्या हो जाएगा जब no solution है तो inconsistent होगा ठीक है therefore pair of linear equation pair of linear equation is inconsistent तो इस तरह से अपना यह solution पूरा रहेगा तो देखिए अपने को इस तरह से इसको करना है पहले अपने को रेशो देखना है रेशो देखने के बाद में अपने को डिसाइड करना है कि यह lines parallel lines intersecting है यह coincide कर रही है और फिर उसके आधार पर आपने यह result निकालते है कि solution है यह solution नहीं है तो फिर वो क्या हो जाएगा वो क्या हो जाएगा inconsistent तो इसका जो अपना answer हो जाएगा वो क्या हो गया inconsistent ठीक है चलिए अब next question क्यों बढ़ते हैं अगला question तो अपने यह दोनों question कर लिए हैं ऐसे थर्ड फॉर्थ और फिफ्ट क्यूशन भी अपना हो जाएगा वीडियो बहुत लंबी हो चुकिए तो इसलिए मैं यह आपको थर्ड फॉर्थ और फिफ्ट आप खुद ट्राइगा नहीं हो तो मैं बता हूँगा आप comment box में लिख देना ठीक है अब देखिए अपन चलते हैं क्यूशन नमर फॉर्ट है क्यूशन नमर फॉर्ट के है विच ऑफ फॉलॉव पे रोग लिने किसे आप consistent और inconsistent इसको तो आपन मैं पहला क्यूशन ही बता रहा हूं इसमें आपको यह तो देखते हैं इसका जो पहला क्यूशन है अपने इसको करता हूं क्यूशन नमर क्यूशन है फॉर्थ का फर्स्ट ओके पॉर्ट का फर्स्ट तो क्यूशन रमर फॉर्ट का फस्ट और विच्शन क्या है अपने पास ने हैं क्यूशन है एक सुलस वैर अपर फाइफ तो यह ब्रावर टैन स्दू प्लैस बावर आउज वैब और और 2x प्लस 2y बरावर 10 2x प्लस 2y बरावर 10 ठीक है तो अपने इसमें वही देखेंगे पहले इसमें देखते हैं क्या देखेंगे इसका solution देखें तो solution ठीक है तो solution देखते हैं तो here a1 upon a2 a1 upon a2 क्या है यहां पर 1 by 2 ठीक है आगे देखें b1 upon b2 b1 upon b2 क्या है 1 by 2 और c1 upon c2 c1 upon c2 भी क्या है 5 by 10 which is again अगे तो यह भी क्या आ गया 1 by 2 आ गया तो इससे क्या हो रहा है देखें from 1 तो from from 1, 2 and 3 ठीक है 1, 2 and 3 अपन देख रहे हैं a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 is equal to 1 by 2 तो यह इसके equal हैं तिनों equal आगे तब तिनों ही equal आगे हैं तो इसका मतलब क्या होंगे the line coincide karegi this implies lines lines will coincide take a line coincide degree line coincide karegi to this implies so there will be there will be इन्फाइनाइट इन्फाइनाइट ली मैनी सोलीशन इन्फाइन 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 इन्फाइ pair of linear equations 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 is consistent तो यह क्या हो गई consistent हो गई और जब consistent हो गए यह तो अपना यहां तक का काम हो गया अब यह consistent हो गए तो अब इसके क्या करने हैं आपने को solution find करने हैं graphically तो इन दोनों की लाइन को graphically plot करना है तो चलिये start करते हैं इनको plot करते हैं if a second है धेके इसको मैं थ्वोड़ा साइड कर देता हूँ ता कि मैं इसको आपको पॉपली बता पाऊंग इसको भी मैं वोकन हूँ तो छ सब्सक्राशना हूँ राएं हैं इसको बना रहा हूँ तो देखी। होगा कोई यह X हो गया और और यह बराबर क्या हो जाएगा फाइफ माइनस एक्स ठीक है और अब इसको प्लोड करते हैं तो जब X बराबर क्या हो जाएगा 0 होगा तो Y बराबर कितना होगा 5 जब X बराबर 1 होगा तो Y बराबर कितना होगा 4 और इसी तरह से अपने पास में आते जाएंगे और जब X बराबर 2 होगा तो Y बराबर 3 होगा 3 होगा तो ये 2 हो जाएगा तो इस तरह से ये अपनी टेबल बन गई है इसी तरह से अपने दूसे टेबल पर चलते हैं दूसा के एग दूसा भी दूसे टेबल भी यही बनेगी कैसे देखिए 2x प्लस 2y बराबर 10 है तो इसको अगर मैं 2 कॉमल लेके और इसको पूरी एक्वेशन को 2 से डिवाइड कर दूँ तो यह बात क्या बनगी x प्लस y बराबर 5 बनगी तो पूरी एक्वेशन यही तो बनगी सेम ही है तो इन दोनों की टेबल सेम ही बनेगी तो अपना जो solution होंगे वो क्या हो जाँगी देखिए तो जब x बराबर इसको प्लोट करता हूं डाभ एक्च प्लावर बनटो यब रावर 4 एक्वेयाशन 2 तो वाय वरावर थी एक्वेया थी तो बोड़ो है जक्वात हएंगे देखिए एक सेकंड कि एक सेकंड कि इसको मैं बक्कृताएं gen पंड ठीक है तो यह इस तरह का इसका ग्राफ अपने पास आएंगे और दोनों लाइने दोनों लाइने एक के उपर एक ही रहेंगी और इसलिए इसके जितने भी यह पॉइंट्स अपने को मिल रहे हैं यहां पे जितने भी यह पॉइंट्स मिल रहे हैं यह सारे के सारे ही क्या यह पॉंट हो गए यह सारे इसके solution होंगे ठीक है तो इसके infinitely many solution है तो यह सारे ही यह जो टेबल आई है अपने पास में यह इसके सारे solution है इसके solution भी अपना यहां पर लिख देते हैं यह point कौन सा हो गया 0,5 यह वाला कौन सा हो गया 1,4 2,3 और 2,3 हो गया फिर 3,2 फिर 4,1 और फिर 5,0 यह सारे ही इसके क्या होगे solution यह सारे ही यह अपने पास में क्या होगे solutions ठीक है